हाय दोस्तों, मेरा नाम है Parag Pal और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, लास्ट वीडियो में मतलब लेक्चर नंबर वन में हमने देखा कि Revit के बेसिक वर्कफ्लो क्या है, प्रॉपर्टीज़ विंडो किसको कहते हैं, प्रोजेक्ट ब्राउज़र किसको कहते हैं और ये जो मॉडल हमने यहाँ पे बनाया है ये मॉडल हम कैसे बना सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वॉल जो आपको यहाँ पे दिख रही है इसको आप मॉडिफाई कैसे कर सकते हैं, ओके, और जो सीलिंग है और फ्लोर है वो आप कैसे अटैच कर सकते हैं। ये तीनों चीज़ें इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। वीडियो आपको लास्ट तक देखना बहुत ज़रूरी है, जिसके माध्यम से आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन प्राप्त होगी। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन हो सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम आते हैं वॉल मॉडिफिकेशंस के बारे में। वॉल मॉडिफिकेशन कैसे होते हैं? जब भी आप कोई एलिमेंट इसमें ड्रॉ करते हैं, पहले उसको आपको उसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपके उस आपको उसके एडिट टाइप में जाना है। एडिट टाइप में जब आप जाएंगे तो इसमें देखिए आपको स्ट्रक्चरल, अगर आपको स्ट्रक्चरल चीज़ों में कुछ चेंजेस करने हैं, मतलब अगर मैं इसके ऊपर एडिट करता हूँ तो आप इसका जो मटेरियल है, कोर बाउंड्रीज, लेयर अबो, ठीक है, मतलब इसकी जो फंक्शंस है, मटेरियल है, वो भी आप इसमें चेंज कर सकते हैं। इसको मैं इसे बड़ा कर सकता हूँ, ओके। आप इसमें ऐसे क्लिक करके, ठीक है, जैसे ये है, ठीक है, ये जो स्ट्रक्चर है इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास एक ब्राउज़र ओपन होगा, ओके। आप इसकी थिकनेस भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर आपको 300 की जगह अगर 400 चाहिए, 500 चाहिए, वो भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी देखिए स्ट्रक्चर आया, तो स्ट्रक्चर अगर आपको कुछ अलग तरीके से अगर यहाँ पे कलर देना है, ठीक है, वो भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे मान के चलिए आपको देना है, लाइक जस्ट कंसिडर करके चलिए एक हमें अलग तरीके से देना है, ओके। हम यहाँ पे देखते हैं कि wall wood plastic system paint पे चलते हैं, ओके, पार्किंग पेंट। अगर आपको पास जो भी कलर है आप यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, okay, any colour you can select, ठीक है। थोड़ा कॉफ़ी कलर अगर हम लेते हैं, ठीक है, लाइक दिस, ऐसे, ओके, ठीक है, अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे, ओके, ओके करेंगे, ठीक है, अप्लाई करके ओके करेंगे तो देखिए आपको इस तरीके से कलर मिल गया, ठीक है। So this is a particular way to change the colour of wall. आप वॉल के कलर को इस तरीके से चेंज भी कर सकते हैं। अगर आपको दूसरे शेप में लाना है, दूसरे कलर में लाना है तो एडिट टाइप में जाइए, फिर से यहाँ पे आप जाइए कलर में, इसके ऊपर क्लिक कीजिए यहाँ पे। Once you click on this, आपके पास यहाँ पे और बहुत सारे कलर आते हैं। इसके कलर के जो कोडिंगफिकेशन है आपको यहाँ पे आरजीबी, मैं आपको फिर से बताता हूँ। देखिए ये जो कलर के पैटर्न्स है, ठीक है, आप इनको भी चेंज कर सकते हैं। Wall paint, wall paint में आप इसमें फिर अलग अलग तरीके से brush application, roller application, roller लिखते हैं। कलर, बहुत सारे कलर आते हैं। आप कलर को देखिए, ये जो न्यू कलर यहाँ पे आने वाला है वो देखिए। अगर मैं आपके वॉल को थोड़ा हल्का सा ग्रेइश कलर लेना चाहता हूँ, वो भी आप इसमें ले सकते हैं। ओके, ठीक है, फिर अप्लाई, ओके, ठीक है, okay, apply, okay, see this colour is change, ठीक है। आने वाले वीडियो में बताऊंगा आपको कि और किस कौन कौन से फंक्शंस होते हैं, बट अभी फ़िलहाल मैं आपको बेसिक बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप ज़्यादा क्या कहते हैं, एकदम ये ना हो, कंफ्यूज ना हो, ठीक है। फिर colour fill, coarse fill section है, वो भी आप इसमें फिल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो बाउंड्रीज है, ठीक है, जैसे ये जो बाउंड्रीज अभी आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है, इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। Shading pattern, surface pattern, cut pattern, okay, identity, graphics. अभी ग्राफिक्स में देखिए, अभी ये आ गया, ठीक है। यहाँ पे भी आप अलग कलर, जो आपका सरफेस पैटर्न है, सरफेस पैटर्न आपको कैसे रखना है, ठीक है, मेसनरी, कंक्रीट मेसनरी रखना है, ब्रिक मेसनरी रखना है, तो आप इसको ऐसे पैटर्न दे सकते हैं, ठीक है। कट पैटर्न भी दे सकते हैं कि कट पैटर्न जब वर्टिकल सेक्शन आएगा, जब वो कट होगा तो कैसे दिखेगा। तो ब्रिक वॉल को हम हमेशा ऐसे ही दिखाते, ओके कीजिए, अप्लाई कीजिए। और ये जो कलर है, ओके, उसको हम और अलग तरीके से इसकी ट्रांसपेरेंसी भी आप थोड़ा घटा सकते हैं, कम कर सकते हैं, ऐसे अप्लाई, ओके करेंगे, ओके करेंगे, अप्लाई, ओके, ठीक है। देखिए इस तरीके से। अभी मैं आपको इसका कुछ सेक्शन ड्रॉ ड्रॉ करके दिखाता हूँ। मान के चलिए अभी जो मैंने आपको कट और सेक्शन दिखा है, मैं अगर इसको लेवल नंबर वन पे जाता हूँ, ठीक है, ऐसे, और अगर मैं यहाँ पे ये जो ये ऑप्शन होता है सेक्शन निकालने का, अगर इसको क्लिक करके ऐसे अगर मैं ड्रॉ करता हूँ और इस डायरेक्शन का अगर सेक्शन देखता हूँ तो देखिए यहाँ पे सेक्शन का एक टैब बन जाता है। आपको इसको ओपन करना है और सेक्शन वन पे क्लिक करना है, तो देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा है कि ये वॉल है हमारी यहाँ पे, ठीक है, राइट। तो ये इस तरीके से जो चेंजेस है वो आपको पता चल सकते हैं, ठीक है। नाउ अभी ये तो हमने चेक कर लिया, अभी हम इसमें और बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। जैसे मान के चलिए ये आपकी वॉल है, ठीक है, इसको हम अभी थोड़ा ये कलर थोड़ा ज़्यादा ही भड़क लग रहा है, ठीक है, इसको हम थोड़ा अलग इसमें चेंज कर लेते हैं। Okay, let's come to the colour, okay, which was earlier, ठीक है, ग्रे कलर में हम इसको रखते हैं, that could be a better one for a period of time.
Okay, just a minute, structure, material, appearance, wall paint, grey colour, okay, apply, okay, okay, apply. ठीक है, कैन एबल टू सी अभी आपको कैसा दिख रहा है, it is in the grey colour now. ठीक है, नाउ अभी हम बात करेंगे फ्लोर कैसे लगाते हैं और, और सीलिंग कैसे लगाते हैं। देखिए सबसे पहले आपको हम एलिवेशन में लेके चलते हैं और ये जो सेक्शन है इसको हम थोड़ा मॉडिफाई कर लेते हैं कट एंड फिल से एरिया को, ताकि आपको और समझने में दिक्कत ना हो। ठीक है, यहाँ पे जाएंगे, पार्किंग स्ट्रिप के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे ऐसे, ठीक है, और ये जो ब्रिक मशीनरी है इसको हम कर देंगे सो नो पैटर्न करके, इसमें भी हम नो पैटर्न करेंगे, apply okay, okay, apply okay. ठीक है, अभी आप देखेंगे तो आपको ये प्रॉपर तरीके से ब्लैंक दिखेगा। ठीक है, सबसे पहले लेयर्स को हम सिलेक्ट करेंगे, ऐसे इसको बगल में लेके आएंगे, बाहर लेके आ जाइए ऐसे। ठीक है, अभी आप देखिए अगर मैं यहाँ पे फ्लोर लगाता हूँ तो फ्लोर ऑब्वियसली मेरा नीचे रहेगा और ऊपर मेरा दूसरा इसका फ्लोर रहेगा ऊपर के लेयर का। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेवल वन के ऊपर जाके फ्लोर लगाएंगे। तो हम लेवल वन के ऊपर आए गए। ठीक है, अभी लेवल वन के ऊपर आने के बाद आर्किटेक्चरल फ्लोर और स्ट्रक्चरल फ्लोर दोनों अलग अलग होते हैं। तो हम फिलहाल आर्किटेक्चर का काम कर रहे हैं। तो हम सबसे पहले क्या पे आएंगे, फ्लोर पे आएंगे। यहाँ पे फ्लोर आर्किटेक्चर के ऊपर सिलेक्ट करेंगे, ओके। फिर यहाँ पे हम एक रेक्टेंगुलर बाउंड्री सिलेक्ट करेंगे, ओके। इस बाउंड्री को यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे, ठीक है। फिर यहाँ से हम यहाँ तक आ सकते हैं, ऐसे यहाँ तक, और इसको ओके कर देंगे। ठीक है, तो देखिए ये एक हमारा फ्लोर बन गया। अगर मैं आपको थ्री डी में दिखाऊँ, you can able to see the floor now. ठीक है, देखिए आपका फ्लोर बन गया नीचे। लेकिन अगर आपको ये फ्लोर इस तरीके से नहीं डालना है, ठीक है, अगर आपको फ्लोर जो है, ठीक है, वो आपको अलग तरीके से डालना है, कैसे डालना है मैं आपको बता दूँ। देखिए मान के चलिए आप यहाँ पे गए, फ्लोर में गए, आर्किटेक्चर फ्लोर, आपने ये कमांड यूज़ नहीं किया, आपने लाइन कमांड यूज़ की, तो कैसे करेंगे? आपको सबसे पहले पॉइंट टू पॉइंट कनेक्ट करना है। मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा, ठीक है, फिर मैं यहाँ पे जाऊँगा, फिर मैं यहाँ पे आऊँगा, ठीक है, फिर मैं यहाँ पे आऊँगा, ठीक है, फिर उसके बाद मैं यहाँ पे आऊँगा और उसके बाद मैं ओके दबाऊँगा, तो वो भी आपको एक फ्लोर बना के दे सकता है। ठीक है, नाउ अगर आपको इस फ्लोर को बनाने के बाद मॉडिफाई करना है तो आप इसको सिलेक्ट कीजिए, आप एडिट टाइप में जाइए, आप इसकी स्ट्रक्चरल चीज़ों को, इसकी अगर थिकनेस अगर आपको 120 करना है आप यहाँ पे 120 कीजिए, ओके दबाइए। ठीक है, अगर इसको आपका जो फिनिश है वो अगर आपको चेंज करना है, that also you can you change. Okay, flooring के ऊपर मैंने क्लिक किया, ओके, Okay, apply, okay, and you can see the flooring now. ठीक है, आप देख पा रहे हैं आपको प्रॉपर एक फ्लोरिंग मिल गई यहाँ पे। Okay, right, can you able to see? ठीक है, इसकी क्लैरिटी आप देख सकते हैं। ठीक है, राइट, ये आपको एक फ्लोरिंग मिल गई। ओके ना, अभी आज के इस वीडियो में मैं आपको अभी और एक लास्ट चीज़ बताने वाला हूँ। सीलिंग के बारे में अभी हम बता देते हैं आपको। सीलिंग भी बहुत सिंपल है, सेम इसी तरीके से करना है, बस आपको ये करना है कि आपको लेवल नंबर टू के ऊपर जाके आपको क्या करना है, फ्लोर डालना है। सीलिंग भी आप डाल सकते हैं, नो इशू। सीलिंग मतलब एक मॉडिफिकेशन के लिए आप सीलिंग डाल सकते हैं, बट यूजुअली हम क्या करेंगे, फ्लोर ही डालेंगे। ठीक है, नाउ अगर करना है तो हम क्या करेंगे, लेवल नंबर टू पे चलते हैं। ठीक है, वहाँ पे भी हम फ्लोर ही सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, ओके, उसके बाद 150 फिफ्टी mm थिकनेस है तो आप उसको 120 mm थिकनेस कर दीजिए, नो इशू। बाउंड्री सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक हम क्या करेंगे, मॉडिफाई करके अप्लाई कर देंगे। ओके, तो देखिए ये एक बन गया। लेकिन अभी इसका ये जो पर्टिकुलर फ्लोर है इसका आपका डुप्लीकेशन आपको करना है, तो हम क्या करेंगे, एडिट टाइप में जाएंगे। ठीक है, इसका अलग नाम सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, इसको डुप्लीकेट करेंगे, या फिर हम क्या करते हैं कि ये फिलहाल जो फ्लोरिंग है, ठीक है, इसको हम अलग तरीके से लेके आते हैं कि नहीं ये फ्लोरिंग जो है फिलहाल वी वांट क्या कहते हैं, जस्ट कंसीडर हम इस फ्लोरिंग को जो है, ठीक है, अलग तरीके से वर्कआउट करते हैं। इमेज जो है यूज़ फॉर फ्लोरिंग, ठीक है, ओके, नो इश्यू। तो हम सबसे पहले इसको जो है इसको हम ऐसे ही रहने देते, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल हम फ्लोरिंग को यहाँ से हटा देते हैं because we are going to do a rendering now. ठीक है, तो आपको पता चल गया कि हम किस तरीके से फ्लोरिंग अटैच कर सकते हैं, किस तरीके से हम सीलिंग अटैच कर सकते हैं। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे अभी मैं आपको रेंडरिंग करके दिखाता हूँ। रेंडरिंग करना मतलब क्या? रेंडरिंग करना मतलब जो भी आपने ड्रॉ किया है उसको हाई मॉड्यूल लेवल पे बनाना। तो इसका मतलब आपको सबसे पहले जाना है यहाँ पे, ये जो नीचे ऑप्शन ऑप्शन दिख रहा है शो रेंडरिंग डायलॉग, इसको क्लिक कीजिए। आपको देखिए फिर आप यहाँ पे बोलेंगे एक तो रेंडर कीजिए, नहीं तो आप रीजन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप एरिया आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप रीजन सिलेक्ट नहीं करते तो आपका जितना एरिया यहाँ पे वो पूरा रेंडर हो जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे आपको किस तरीके से चाहिए, बेस्ट चाहिए, मीडियम चाहिए, तो मैं चलो मीडियम सिलेक्ट कर लेता हूँ, हाई सिलेक्ट कर लेता हूँ, नो इशू। ओके, फिर हम यहाँ पे सन को सन ओनली रखते हैं एक्सटीरियर। ठीक है, आप सन की सेटिंग भी चेंज कर सकते हैं। स्काई में आप नो क्लाउड, फ्यू क्लाउड्स, आप वेरी क्लाउडी, आप कुछ क्लाउड्स भी यहाँ पे देख सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे फ्यू फ्यू क्लाउड्स लगता हूँ। ओके, और यहाँ पे रेंडर के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। जब रेंडर के ऊपर क्लिक करेंगे तो रेंडर की प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। रेंडर की इस तरीके से देखिए प्रोसेस डायलॉग बॉक्स स्टार्ट हो गया। देखिए सेट करना आप उतने हाई डेफिनेशन में जनरेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Only you need to focus what you are going to do. अभी आप इसमें देखिए सन आपका किस डायरेक्शन से आ रहा है, उसकी इमेज, उसकी छाव देखिए, मतलब उसकी जो छाया देखिए आपके वुडन डोर से कैसे दिख रही है, जो कि ग्लास उसमें लगा हुआ है, ठीक है। जब तक ये रेंडर नहीं होता है तब तक मैं आपको और दो चीज़ें बताना चाहूँगा। आप इस मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको strain energy, okay, civil engineering की बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी दोस्तों, जो आपको बहुत कम चैनल के ऊपर देखने को मिलेगी, ठीक है। जैसे estimation and costing, you know, बहुत सारी चीज़ें आपको इस चैनल, इस, इस पूरे प्लेटफॉर्म के ऊपर सीखने को मिलेगी, ओके। इस तरीके से रेज्यूमे, प्लान, और आप मेरे वेबसाइट के ऊपर भी विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है civil notes dot com, okay. ये वेबसाइट काफ़ी अच्छी है जो कि आपको हेल्प करेगी आपके Civil Engineering के कोर्स को, करियर को और आगे बढ़ाने के लिए, जिसके माध्यम से आप अपने जो कोर्सेस हैं, फ्री कोर्सेस आप यहाँ पे सीख सकते हैं, जैसे कि हो गया AutoCAD, Revit, highway designing, civil three D, okay, building section and elevation, okay, project management using MSP software, ठीक है। इस तरीके से सारी चीज़ें। और यहाँ पे बहुत सारे ऐसे हमारे Download भी मैंने अवेलेबल करा के दिए हैं, जहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें Download भी कर सकते हैं, जैसे कि बिल्डिंग प्लान हो गया, मेजरमेंट शीट हो गई, Reinforcement Detailing हो गया फाउंडेशन का, ओके। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप यहाँ से Download भी कर सकते हैं। Reinforcement Detailing बीम, इस तरीके से प्लान, ओके, फिर ये प्लान्स, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ से Download कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम हमारे Revit के ऊपर चलते हैं। देखिए अभी भी ये रेंडर हो रहा है। अगर आप इसको देखेंगे, ये फुल रेंडर होने के बाद आपको बहुत अच्छे लेवल का क्लैरिटी प्रोवाइड करेगा। आप इस इमेज को कट करके अपने क्लाइंट को दिखा सकते हैं और उनको ये बता सकते हैं कि आपका घर किस तरीके से बनने वाला है। ये सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा है। इस सॉफ्टवेयर का यूज़ करके आप बहुत अच्छे तरीके से अपने डिज़ाइन स्किल्स, प्लानिंग स्किल्स को और इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। और मैं तो यही चाहूँगा कि आप सब लोग Revit का ये जो मैं बता रहा हूँ इसको और अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि जितनी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो सारी की सारी चीज़ें आपके काम में ज़रूर और ज़रूर आएगी, ठीक है। तो हम वेट करते हैं कि ये रेंडर जल्दी से जल्दी हो जाए। तो देखिए दोस्तों, रेंडरिंग पूरी कंप्लीट हो गई है। आप इस इमेज को देख सकते हैं किसने कितना अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे रेंडरिंग देखने को मिल रही है, ओके। आप इस इमेज को प्रॉपर तरीके से फिट भी कर सकते हैं और आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ये इमेज कितना अच्छे तरीके से यहाँ पे रेंडर हुई है। हमने बहुत लो सेटिंग पे इसको रेंडर किया है क्योंकि ज़्यादा टाइम लेता है ये, ठीक है। तो आज के डेट में आपको इस, इस तरीके से रेंडरिंग भी करना हमने इस वीडियो में बता दिया है। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा है। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, have a nice day, bye bye.